एक फाइव पेशेंट या फोर पेशेंट है उनको बचाने के लिए। क्या करेगा, उसको क्या ऑप्शन है कि वो जो ये हेल्दी व्यक्ति है उसके जितने भी ऑर्गन हैं वो बाकी के जो व्यक्ति हैं उनके अंदर क्या कर देगा, ट्रांसप्लांट कर देगा।
Hey guys, how are you all. आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं एनालिटिकल स्कूल के जो एक जूरिस्ट हैं jeremy bentham, उनके बारे में हम डिस्कस करेंगे। उनकी थ्योरी क्या है, उनकी थ्योरी ऑफ यूटिलिटेरियन क्या है, पेन प्लेजर थ्योरी क्या है, उनका एक प्रिंसिपल ऑफ हेडोनिज्म है वो क्या कहता है, या उनकी जो ग्रेटेस्ट हैप्पीनेस प्रिंसिपल्स है जो कि इसी में आता है पेन प्लेजर में, वो सारी चीज़ें आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं। तो अब चलिए कौन कौन से टॉपिक है इस वीडियो में कवर किए जाएंगे। सबसे पहले एनालिटिकल स्कूल क्या है वो हमने लास्ट वीडियो में हमने है जो डिस्कस कर लिया है, जो कि आप आई बटन में जाकर के देख सकते हो। और उसके बाद में हम देखेंगे कि jeremy bentham कौन है, उसका वर्क क्या था, थ्योरी और प्रिंसिपल उसने कौन कौन से दिए हैं, जैसे कि Utilitarian या यूटिलिटी की थ्योरी कौन सी थी, पेन प्लेजर की थ्योरी कौन सी थी, प्रिंसिपल ऑफ हेडोनिस्टिक या हेडोनिज्म है वो क्या था, यानी कि कैलकुलस का जो कंसेप्ट था कि उसमें किस तरह से है एक प्लेजर को है कैलकुलेट किया जाएगा, किस तरह से किसी व्यक्ति के एक्शंस के थ्रू है जो उसके है जो मोरल या उनके एक्शन के रिगार्डिंग राइट रॉन्ग का पता लगाया जाएगा। और उसके बाद में हम इसके क्रिटिसिज्म के रिगार्डिंग भी डिस्कशन करेंगे, क्योंकि और अगर पहली बार इस चैनल पे आए तो इसे सब्सक्राइब करें, चैनल को लाइक, वीडियो अगर अच्छी लगे तो इसको लाइक करें, और अपने दोस्तों के लिए अगर ये हेल्पफुल है तो उनके साथ में शेयर करना ना भूलें। तो चलिए देखते हैं कि जो एनालिटिकल स्कूल है इसमें कौन-कौन से उसको नामों से जाना जाता है, सपोर्टर कौन है, नाइनटीन सेंचुरी के अंदर पॉजिटिविज्म मूवमेंट था उसका क्या कंसेप्ट था, पॉजिटिविज्म क्या है, लीगल पॉजिटिविज्म, एनालिटिकल jurisprudence, ये वर्क जो वर्ड थे वो किस तरह से यूज़ किए गए थे, इनका मीनिंग क्या था, ये सारे के सारे हमने लास्ट वीडियो में डिस्कस कर लिए हैं, जो कि आपको आई बटन में है वो यहाँ पर मिल जाएगी वीडियो। अब उसके बाद में देखते हैं कि jeremy bentham कौन था। jeremy bentham थे एक इंग्लिश जूरिस्ट, Utilitarian फिलोसफर, एक सोशल रिफॉर्मर कहें या एक ग्रेट फिगर थी ब्रिटिश लीगल पॉजिटिविज्म के अंदर। एक मोरलिस्ट भी इसको कह सकते हैं, एक हेडोनिस्टिक कह सकते हैं, जिन्होंने थॉट दिया था किस चीज़ का, थॉट ऑफ गुड। और ये एक लीग लीडिंग थ्योरिस्ट बन गए थे Anglo American philosophy of law के अंदर। और इनका जन्म था वो हुआ था 1748 में और डेथ है वो 1832 में हुई थी। कहाँ पर? लंदन में। यहीं पर इनका जन्म हुआ था, यहीं पर आज इनकी डेथ होगी। और ये कौन थे? एक अटॉर्नी के सन थे, बेटे थे। और इन्होंने जो लेसेस फेयर का जो सिद्धांत है उसको भी यहाँ पर सपोर्ट किया है। और इन्होंने अलग-अलग थ्योरी दी है। थ्योरी कौन सी, जैसे कि principle of utility, theory of utilitarian है, पेन प्लेजर की थ्योरी है, पीपी जिसको बोल सकते हैं अपन लोग। फाउंडर ऑफ यूटिलिटेरिज्म भी इनको माना जाता है, जिसमें maximum pleasure to the most को यहाँ पर सबसे पहले रखा गया है। ग्रेटेस्ट हैप्पीनेस प्रिंसिपल है, प्रिंसिपल ऑफ यूटिलिटी है, Utilitarian है, वो एक ही बात है। ये जो इन्होंने है अलग अलग जो सिद्धांत हैं वो दिए गए हैं। तो ये स्कूल कौन से को सपोर्ट करते हैं? ये स्कूल करते हैं एनालिटिकल स्कूल है उसको सपोर्ट करते हैं, उसी में है इनका वर्क है वो आता है। उसके बाद में हम देखते हैं कि जो इनका वर्क है वो क्या क्या है, कौन कौन सी बुक है इन्होंने या कहीं प्रिंसिपल्स वगैरह दिए हैं। तो सबसे पहले आता है इनका introduction to the principle of moral and legislation, जो कि 1789 में हुआ था। सेकंड कहें तो लिमिटेशन ऑफ Jurisprudence डिफाइंड दी, और ये है jeremy bentham की बुक। और वहीं पर अगर हम ऑस्टिन की बात करें तो उन्होंने कौन सा दिया था, the provisions of the jurisprudence defined. Next book आती है इनकी एक fragment of government of law in journal, जो कि 1776 के अंदर पब्लिश हुई थी। और ये कौन सी बुक थी इनकी? ये इनकी फर्स्ट बुक थी, ठीक है। उसके बाद में एक और theory of greatest happiness principle इन्होंने दिया था। और इनकी जो बाकी की थ्योरीज हैं, हेडोनिज्म, यूटिलिटेरियनिज्म, ये भी है इसके अंदर वर्क में ही आ जाती हैं। अब उसके बाद में देखते हैं कि ये हैं जो नेचुरल लॉ है, जैसे हमने नेचुरल लॉ पढ़ा था उसका जो आइडिया है उसको अपोज करते हैं, और नेचुरल राइट है उनको भी अपोज करते हैं, क्योंकि इनको ये कंसिडर क्या करते हैं, डिवाइन या गॉड गिवन को, इन इन ओरिजिन के अंदर इनको गॉड गिवन मानते हैं, ठीक है। और उनको क्या कहते हैं कि एक नॉनसेंस अपॉन स्टिल्ट्स है, या फिर ये क्या है, अनार्किकल फैलेसीज है, एक तरह की अराजकता वाली कल्पना फैलेसीज है। और नॉनसेंस अपॉन स्टील्स क्या कह सकते हैं कि एक तरह से ये है जो स्टील्स, जैसे ये लकड़ी के डंडे होते हैं, इनके ऊपर कोई खड़ा होता है, उसके ऊपर मान लो नॉनसेंस टाइप पर्सन कोई है, तो उसको यहाँ पर इन्होंने है जो आइडिया ऑफ नेचुरल लॉ या नेचुरल राइट को है वो कहा है। किन्होंने कहा है? jeremy bentham ने। उसके बाद में जो jeremy bentham है उन्होंने Jurisprudence को दो भाग में डिवाइड किया है। कौन से कौन से भाग हैं ये डिवाइड करते हैं, एक तो एक्सपोजिटरी यानी कि व्हाट लॉ इज, यानी कि लॉ क्या है, और एक कहते हैं censorial, what law to be, यानी कि लॉ क्या होना चाहिए। अब एक्सपोजिटरी की बात करें तो उसमें क्या है कि जो एक तो है अथॉरिटेटिव, जो कि एक लेजिस्लेटिव पावर है उससे ड्राइव किया जाता है, और एक और ये डिफाइन करते हैं अनअथॉरिटेटिव, जो कि ड्राइव होता है from the text book on the law, law के ऊपर जो टेक्स्ट बुक है उनसे जो लॉ है ड्राइव किया जाता है उसको। ये एक्सपोजिटरी यानी कि व्हाट इज़ लॉ है उसको यहाँ पर दो अलग अलग भागों में डिवाइड किया है Jurisprudence को। और jeremy bentham क्या करते हैं, डिस्कार्ड करते हैं या रिजेक्ट करते हैं किस चीज़ को, ये करते हैं नेचुरल लॉ को, नॉट लॉ एट ऑल, सिर्फ नेचुरल लॉ को, सारे लॉ को नहीं, बट मेरेली जो सो कॉल्ड लॉ हैं जो कि किसी सोवरन से एमिनेट नहीं किए गए, सिर्फ उन्हीं लॉ को है जो ये है क्या करते हैं, डिस्कार्ड करते हैं, रिजेक्ट करते हैं। और जो एनालिटिकल Jurisprudence है, यानी कि सोवरन वाला जो कंसेप्ट अभी अभी हमने नेचुरल लॉ के रिगार्डिंग ये डिस्कस किया है, ये एनालिटिकल Jurisprudence में ही आता है। तो इसका जो सबसे पहले अगर हम कहें तो किसने जिक्र किया था, वो किया था jeremy bentham ने। यानी कि jeremy bentham ही वो शख्स हैं जो कि एक्चुअल फादर हम जिसको कह सकते हैं ऑफ the analytical Jurisprudence, न कि जॉन ऑस्टिन को। वैसे अब कहा जॉन ऑस्टिन को ही जाता है, जॉन ऑस्टिन को ही फाउंडर माना जाता है, लेकिन उससे पहले है जो jeremy bentham ने ही सोवरन का कंसेप्ट है, ये पॉजिटिव लॉ का, और ये एक, एक और लॉ था इन्होंने कौन सा दिया था, इंडिविजुअल के प्लेजर और डिक्रीज द पेन को, इसका कंसेप्ट भी है जो बेन, बेंथम ने दिया था, जो कि बाद में ऑस्टिन ने सिर्फ एक पॉजिटिव लॉ का कंसेप्ट ही उठाया था उसमें से। तो इसलिए jeremy bentham थे वो फर्स्ट थे ऑस्टिन से, उसके बाद में ऑस्टिन आए थे। यहाँ पर jeremy bentham हैं, उन्होंने क्या कहा है कि जो पॉजिटिविज्म है, सोवरेंटी है, कमांड है, ड्यूटी है या सैंक्शन है, ये जितने भी सारे के सारे जो टर्म हैं वो कब आए थे, बेंथम के साथ में, जब बेंथम इंग्लैंड में आया था उस टाइम आए थे। और जो कि क्या है, बेसिक एलिमेंट है किसके, एनालिटिकल Jurisprudence के। और जो बाद में है जॉन ऑस्टिन ने बोरो कर लिए थे किसकी थ्योरी से, बेंथम की थ्योरी से। ये बाद में किसने लिए लिए, जॉन ऑस्टिन ने। और जॉन ऑस्टिन ने अपनी थ्योरी है जो कमांड, कमांड थ्योरी कहें या पॉजिटिविज्म थ्योरी कहें, वो है जो प्रोड्यूस कर दी थी। यहाँ पर jeremy bentham है, उन्होंने क्या कहा है कि law as a command of sovereign, ठीक है, जो कि ये आइडिया किससे लिया गया था, law as a command of sovereign, जो कि लिया गया है होब्स से। As a reformer of law, आपने देखा है सोशल रिफॉर्मर थे बेंथम, तो रिफॉर्मर के तौर पर जो बेंथम है उन्होंने इंसिस्ट किसके ऊपर दिया ज़्यादातर दबाव किस पे दिया है, डॉक्ट्राइन ऑफ यूटिलिटी। अब डॉक्ट्राइन ऑफ यूटिलिटी क्या है, वो देखते हैं कि ये एनालाइज करते हैं लीगल प्रिंसिपल को by touchstone of the utility, utility के टचस्टोन के थ्रू है वो इसको करते हैं। और इसमें है जो वो क्या कहते हैं कि जो इक्विटी है, फिक्शन है, नेचुरल लॉ है या फिर जजमेंट लॉ है, मॉरल लॉ है, ये सभी के सभी हैं जो क्या करते हैं, श्राउडेड कर देते हैं इंग्लिश लॉ को, यानी कि इंग्लिश लॉ को एक तरह से श्राउडेड कर देते हैं। और क्या करते हैं उसको वेग्यू और अनरियल, यानी कि उसको क्या कर देते हैं, अस्पष्ट।
या एक तरह से कहें उसको अनरियल बना देते हैं। ये उन्होंने कैसा क्यों कहा था कि वो है जो इस सिस्टम को है उसको क्लियरिफाई करना चाहते थे, जो एग्जिस्टिंग इंग्लिश लॉ है जिसमें ये इक्विटी, फिक्शन, नेचुरल लॉज हैं, जिन्होंने इंग्लिश लॉ को सराउंडेड किया हुआ था, एक तरह से ढका हुआ था। तो उसके बाद में है जो जूरिस बेंथम क्या कहते हैं कि जो लिमिट ऑफ jurisprudence डिफाइंड है, जो कि उसकी पब्लिश्ड कब हुई थी 1947 में, उन्होंने उसमें क्या कहा था, उन्होंने कहा था कि जितने भी लॉ हैं वो क्या है, what to be tested in term of the man man's greatest happiness, यानी कि जो ग्रेटेस्ट हैप्पीनेस एंड सबसे बड़ी खुशी क्या है उसके आधार पर है जो लॉ है उनको क्या किया जाना चाहिए, टेस्टेड किया जाना चाहिए। और उन्होंने क्या कब कहा था, ये अपनी उस बुक में कहा था limited limits of jurisprudence defines. और यहाँ पर जो लॉ है इन टर्म ऑफ यूटिलिटी वो एमिनेट कहाँ से हुआ है, फ्रॉम the sovereign, ठीक है। यहाँ पर जो जब इन्होंने ये टर्म है एमिनेट किया तो उस टाइम इन्होंने दो कंसेप्ट दिए थे लॉ के, कौन कौन से, एक तो कमांड ऑफ सोवरन और एक दिया था law is promote individual pleasure and decrease pain, यानी कि प्लेजर को इंक्रीज करना है और डिक्रीज क्या करना है, पेन को। ये आ गया पेन और ये आ गया प्लेजर, ठीक है। तो ये कंसेप्ट है जो एनालाइज किसके द्वारा किया गया था, पहले किया गया था बेंथम के द्वारा, ऑस्टिन से पहले। उसके ऑस्टिन उसके बाद में आए थे और उन्होंने ये जो कंसेप्ट है वो लिया था। और जो ऑस्टिन है उन्होंने जो पॉजिटिव लॉ यानी कि कमांड ऑफ सोवरन है उसको ही अडोप्ट कर लिया। और ये जो लॉ का जो सिद्धांत है Utilitarian का, यानी कि पेन प्लेजर वाला, उसको क्या कर दिया, रिजेक्ट कर दिया। क्या कहते हुए रिजेक्ट किया, ऑस्टिन क्या कहते हैं कि ये जो आइडेंटिफाई है with the natural law and law of God, इसीलिए उसको इस आधार पे इन्होंने है जो रिजेक्ट कर दिया। ये कहते हैं कि इसका है जो पॉजिटिव लॉ से कोई लेना देना नहीं है, nothing with to do with the positive law. इसी ग्राउंड पर उन्होंने उसको रिजेक्ट किया और इस पॉजिटिव लॉ को यानी कि लॉ ऑफ कमांड को एक थ्योरी के तौर पर है जो jurisprudence की जॉन ऑस्टिन ने है जो प्रोड्यूस कर दिया। अब आता है प्रिंसिपल ऑफ हेडोनिस्टिक यानी कि हेडोनिज्म का सिद्धांत। इसमें है जो jeremy bentham ने क्या किया है कि इसमें इन्होंने दो सिद्धांत है, डॉक्ट्राइन है, वो एडवोकेट किए हैं। कौन कौन से, एक तो है साइकोलॉजिकल हेडोनिज्म और सेकंड वाला है एथिकल हेडोनिज्म। अब साइकोलॉजिकल हेडोनिज्म क्या है वो देखते हैं कि साइक्लो साइकोलॉजिकल हेडोनिज्म में क्या सिद्धांत दिया है कि जो ह्यूमन एक्शन है, जितने भी ह्यूमन एक्शन हैं वो मोटिवेटेड हैं किसके लिए, to desire to enjoy the pleasure. Pleasure को क्या करना है, इंजॉय, ठीक है, और डिक्रीज या प्रिवेंट करना है किसको, पेन को। तो ये जितने भी एक्शंस हैं उनका ओनली रेशनल एम क्या है, That is the only rational aim, यानी कि increase the pleasure and prevent the pain, enjoy करना। और यहीं वहीं पर अगर हम बात करें एथिकल हेडोनिज्म की, तो उसका मतलब क्या है कि राइटनेस और रॉन्गनेस है किसी भी एक्शन की, वो डिटरमाइन किसके द्वारा होगी कि क्या वो एक्शन है वो डिटरमाइन है by the action creates happiness and unhappiness, यानी कि जो एक्शन किया जा रहा है, कोई एक्शन है वो किया जा रहा है, वो क्या क्रिएट करता है, हैप्पीनेस या फिर अनहैप्पीनेस, उसी को आधार पर है जो उसकी राइटनेस और रॉन्गनेस को है जो क्या किया जाएगा, डिटरमाइन किया जाएगा। ठीक है, तो ये जो दो इसमें आगे डॉक्ट्राइन, साइकोलॉजिकल हेडोनिज्म और एथिकल हेडोनिज्म। उसके बाद में क्या आता है कि जो प्रिंसिपल ऑफ यूटिलिटी है वो क्या है कि मोरली राइट प्रिंसिपल है of action of every situation. ये किसने कहा था? बेंथम ने कहा था। ठीक है, और jeremy bentham के अकॉर्डिंग जो जैसे भी ये कंसेप्ट है, जैसे कि कॉमन सेंस का जो कंसेप्ट है, या कहीं हम राइट रूल ऑफ राइट है, लॉ ऑफ रीजन है, नेचुरल लॉ है, यानी कि लॉ ऑफ नेचर है, ये सारे के सारे जितने भी कंसेप्ट हैं वो क्या हैं, ओनली थ्योरेटिकल हैं इन नेचर और स्पेकुलेटिव है, इन प्रिंसिपल्स के तौर पर इनको लिया गया है, और इनको हम क्या नहीं कर सकते, प्रैक्टिकली एप्लीकेबल नहीं कर सकते in an every moral situation. ठीक है, ये हर जगह पर है जो अप्लाई नहीं किया जा सकते। उसके बाद में बेंथम ने है जो पेन एंड प्लेजर को है वो क्लासीफाई किया है किसके आधार पर, ह्यूमन साइकोलॉजी के आधार पर, और जिसको उन्होंने इलस्ट्रेट किया है एज ए साइकोलॉजिकल हेडोनिज्म के तौर पर। तो यहाँ पर हम प्लेजर देखते हैं, पहले उन्होंने कौन कौन से हैं वो बताए हैं। उन्होंने कहा है कि प्लेजर ऑफ रीच है, प्लेजर ऑफ गुड रेपुटेशन है, प्लेजर ऑफ फ्रेंडशिप है, प्लेजर ऑफ नॉलेज है, प्लेजर ऑफ सोशल अफेक्शन है, pleasure of relief from pain which might vary various from the kind of the pain, यानी कि अलग अलग जो भी पेन होते हैं उनसे थोड़ा सा का रिलीफ किस तरह से है मिलती है उस पेन से, वो चीज़ें हैं। या फिर pleasure of good friendship and social affection, आपके पास एक अच्छी फ्रेंडशिप है, सोशल अफेक्शन है, आपको लोग सभी पसंद करते हैं, वो किस तरह का एक प्लेजर है, वो एक अलग ही खुशी है उस तरह का प्लेजर। फ्रेंडशिप आ गया, किसी की चीज़ की आपको नॉलेज है बहुत ज़्यादा, उस चीज़ की एक अलग ही लेवल की खुशी होती है। ऐसे ये जो प्लेजर्स हैं उन्होंने किए हैं। उसके बाद में पेन की बात करें तो pain of privation, disappointment, regret, dissatisfaction, ये किसी तरह का पछतावा है, कोई सेटिस्फैक्शन नहीं हुई, डिसअपॉइंटमेंट हुई है किसी तरह की। पेन ऑफ सेंसेस हैं जिनमें इंक्लूड क्या करते हैं, किसी भी तरह की कोई डिजीज़ है, कोई बीमारी है कि जितनी भी प्रकार की हैं उन सभी के अंदर जो भी पेन आपको होता है वो चीज़ें इसमें आती हैं। उसके बाद में आता है नेक्स्ट पेन ऑफ स्किल, उसके बाद में नेक्स्ट आता है पेन ऑफ एनिमिटी।
उसके बाद में आता है pain of include of fear of divine punishment, यानी कि दिव्य पुनिशमेंट, आपकी सजाओं का एक तरह से डर है, वो भी इसमें इंक्लूड होता है। Pain, pain of knowledge and imagination, आपको कुछ ऐसी नॉलेज है जो कि डरावनी है, या फिर आपकी इमेजिनेशन कुछ इस तरह से आती है जिनसे आपको फियर लगता है, उसके रिगार्डिंग जो पेन होता है वो सारी चीज़ें इसी में इंक्लूड की गई हैं jeremy bentham के द्वारा। और बेंथम के अनुसार जितने भी ये कैटेगरीज हमने पेन और प्लेजर की की है वो डिसाइड करती है एक मोटिव को, किसके एक्सेप्टेंस करने के लिए इस तरह के बिहेवियर या कंडक्ट को जो कि क्रिएट करता है happiness of the human being के अंदर इंटरेस्ट कितना है, ये सारे उसी के आधार पर हैं। और उन्होंने है जो अलग-अलग पेन और प्लेजर है उनको एज ए सैंक्शन के तौर पे भी कहा है। इसको है जो प्ले पेन और प्लेजर को है जो jeremy bentham ने है वो चार कैटेगरीज में डिफाइन किया है। वो कौन-कौन से कैटेगरी हैं उनको डिस्कस करते हैं। सबसे पह-, पहला आता है फिजिकल सैंक्शन। फिजिकल सैंक्शन क्या होती है कि अगर कोई पेन या प्लेजर है, पेन है या कोई प्लेजर है, वो कहाँ से अराउज हो, अराइज हो रहा है, वो हो रहा है ड्यू टू दी नॉर्मल और नेचुरल या फिर कोई ordinary course of nature, nature के किसी ऑर्डिनरी कोर्स से हो रहा है, और ये किसी ह्यूमन बीइंग यानी कि किसी व्यक्ति विशेष के द्वारा नहीं किया जा रहा है, यानी कि यहाँ से नहीं अराइज हो रहा है ये पेन या प्लेजर, ये किसी नेचर के द्वारा हो रहा है। तो एक्शंस हैं उनके थ्रू अगर कोई चीज़ होती है उसको यहाँ पर फिजिकल सैंक्शन कहा है। एग्जाम्पल के तौर पर हम कहें तो पेन है वो कहाँ से रिसीव हुआ है, यहाँ पर मान लीजिए कोई हॉट स्टोव पड़ा है, गर्म कोई भी चीज़ हो, उसके ऊपर आपका क्या लग गया, हाथ लग गया, उससे जो पेन हो रहा है वो यहाँ पर फिजिकल सैंक्शन के तौर पर आता है। इसमें किसी ह्यूमन एक्शन नहीं है, ना ही कोई मतलब अदर चीज़ें, एक नेचुरल है, वो गर्म है, उसके ऊपर आपका हाथ लगा, उससे दर्द हुआ, ये हो गया फर्स्ट वाला। नेक्स्ट देखते हैं कि पॉलिटिकल सैंक्शन कौन सी होती है। पॉलिटिकल सैंक्शन की बात करें तो जो कि अराइज होती है या फिर अटैच्ड है किससे, किसी एक एक्शन से। एक्शन किसका, सोवरन अथॉरिटी का, ठीक है, सोवरन अथॉरिटी या कोई सोवरन रूलर है, गवर्नमेंट है, उसको यहाँ पर फिजिकल सैंक्शन कहा गया है। जैसे कि फॉर एग्जांपल हम कहें तो जैसे जुडिशरी है, उसके द्वारा कोई पनिशमेंट है किसी व्यक्ति को दी गई है, वो यहाँ पर इंक्लूड होगी। उसके बाद में नेक्स्ट आता है मोरल सैंक्शन। मोरल सैंक्शन की बात करें तो ये है action by will of individual होता है, किसी अथॉरिटी से नहीं होता, इसीलिए इसको मोरल या फिर पॉपुलर सैंक्शन कहते हैं। नेक्स्ट आता है रिलीजियस सैंक्शन। रिलीजियस मतलब धार्मिक सैंक्शन। ये सैंक्शन कहाँ से होती है, ये किसी सुपरनेचुरल पावर या फिर किसी ऐसे डिसीजन से जो कि डायरेक्ट आता है from the hand of superior invisible being से आता है, उसकी विल के द्वारा अगर कोई एक्शन होता है तो उससे अटैच्ड होती है, उसको यहाँ पर रिलीजियस सैंक्शन कहा जाता है। जैसे कि हिंदुइज्म में हेल और हेवन का जो कंसेप्ट है वो हो गया। तो ये जितने भी चीज़ें हैं वो रिलीजियस सेक्शन के अंदर आती हैं। उसके बाद में हम डिस्कस करते हैं theory of utilitarianism. इस यहाँ पर जो बेंथम है वो अपनी Utilitarian की थ्योरी जो पॉपुलर थ्योरी है उसके लिए जाने जाते हैं, जो कि एम्फेसाइज किसके ऊपर देती है, इंडिविजुअलिज्म के ऊपर, ठीक है। उसके अकॉर्डिंग क्या कहते हैं बेंथम के अकॉर्डिंग यहाँ पे क्या है कि जो फंक्शन ऑफ लॉ है वो क्या है, अनफटर करना, किसको, इंडिविजुअल को, किन चीज़ों से, from the bondage and restrain upon the freedom, यानी कि उसकी फ्रीडम के ऊपर कोई रिस्ट्रेन लगा रखी है, कोई बॉन्डेज लगा रखी है, यानी कि, कि कोई दास्ता है, कोई गुलामी के तौर पर उसको कहीं रोक रखा है, प्रतिबंध लगा रखा है, उन सारी चीज़ों से उसे मुक्त करना, अनफटर करना, वो यहाँ पर क्या आता है इसके अंदर, उसकी थ्योरी के अंदर फंक्शन लॉ का, इस थ्योरी के अकॉर्डिंग क्या है कि फंक्शन ऑफ लॉ ये है कि, और jeremy bentham है वो सपोर्ट करते हैं लेसिस फेयर को। लेसिस फेयर का यहाँ पर क्या मतलब है कि जो मिनिमम इंटरफेरेंस किसकी है, स्टेट की, in the economic activity of the individual, यानी कि जो एक इंडिविजुअल के द्वारा कोई ट्रेड किया जा रहा है, उसकी इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ हैं, उनके अंदर स्टेट का मिनिमम इंटरफेरेंस होना चाहिए, यानी कि एक व्यक्ति को let them free to do the trade as he want, उसके अंदर इंटरफेरेंस किसी भी तरह का नहीं होनी चाहिए, ताकि जो ट्रेड है वो फ्रीली अपने आप ग्रो हो सके। क्योंकि अगर फ्री ट्रेड हो रहा है, एक इंडिविजुअल अपने मर्जी से कर रहा है, मिनिमम इंटरफेरेंस है वहाँ पर, तो वो अपने हिसाब से उस ट्रेड को बढ़ाने की, उसकी ग्रोथ के अंदर चांसेस है वो ज़्यादा हो जाएंगे। और ये क्या कहते हैं कि जो लेजिस्लेशन का मेन एम होता क्या है कि कैरी आउट द प्रिंसिपल, जितने भी प्रिंसिपल्स हैं उनको कैरी आउट करने का इसका मेन एम होना चाहिए लेजिस्लेशन का। और ये क्रिटिसाइज करते हैं method of law making, corruption, inefficiency in the administration of justice and restraints on the individual liberties के ऊपर जितने भी ये प्रतिबंधित वगैरह लगा रखे हैं उन सारी चीज़ों को क्रिटिसिज्म करते हैं। एक बार एक इंडिविजुअल अगर फ्री हो जाए इन सारी चीज़ों से, किसी भी करप्शन से, लॉ मेकिंग जो भी इनके ऊपर रिस्ट्रिक्शन लगा रखी हैं, बॉन्डेज वगैरह हैं, तो वो क्या करता है, अपने फ्यूचर के वेलफेयर के अबाउट क्या करने लग जाता है, केयर करने लग जाता है, और वो अपने फ्यूचर के बारे में सोचने लगेगा। इसके बाद आती है यूटिलिटी। बेंथम के अकॉर्डिंग यूटिलिटी का क्या मतलब है कि ये है जो क्रिएट क्या करती है, बेनिफिट करती है, एडवांटेज, प्लेजर, गुड, हैप्पीनेस, ये सारी चीज़ें जो क्रिएट करती है वो यहाँ पर यूटिलिटी कहा गया है। और उसकी थ्योरी, थ्योरी है वो क्या प्रपोज करती है, टू प्रेमिसेस है वो प्रपोज करती है। फर्स्ट क्या है, बिलीव इन कॉन्सिक्वेंशियलिज्म, और सेकंड मैक्सिमम मैक्सिमाइजेशन और हैप्पीनेस। दो यहाँ पर प्रेमिसेस दिए हैं। यहाँ पे फर्स्ट का मीनिंग क्या है, इसका मतलब क्या है कि जो मोरालिटी है वो कंसर्न करती है किससे, इफेक्ट ऑफ एक्शन से, जिनके ऊपर एक हैप्पीनेस ऑफ इंडिविजुअल है वो इफेक्ट होती है उसके एक्शन के द्वारा, उसके क्या परिणाम आते हैं उसके ऊपर। सेकंड वाले के आधार पर हम कहें तो एक एक्शन है और वो राइट एक्शन है, कब है, जब वो क्रिएट कर रहा है, या फिर उसके कॉन्सिक्वेंसेस क्या है, greatest happiness of greatest number है।
ग्रेटेस्ट हैप्पीनेस ग्रेटेस्ट नंबर। और बेंथम है वो अपने एन एक्ट ऑफ Utilitarian के अंदर क्या बिलीव करता है कि उसके अंदर प्रीसियस कैलकुलेशंस होनी चाहिए यूटिलिटी की। अगर हर एक पॉसिबल जो एक्शन है गिवन सिचुएशंस है उनके अंदर। अब प्रीसियस कैलकुलेशंस क्या हैं, इसका मतलब होता है कि यहाँ पर कुछ अचीव करना, क्या एक यूटिलिटी क्वोशेंट के थ्रू कैलकुलेशन करना, ठीक है। और ये क्या है, ये एक नंबर होता है जिसके अंदर एक सिचुएशन है जो कि डिपेंड करती है सेवन डायमेंशंस के ऊपर। यानी कि सेवन डायमेंशन कौन कौन से हैं। फर्स्ट आता है इंटेंसिटी, उस एक्शन की इंटेंसिटी कितनी है, ड्यूरेशन कितनी है उस एक्शन की, सर्टेनिटी कितनी है यानी कि प्रोबेबिलिटी कितनी है, सर्टेन है अनसर्टेन है, वो चीज़ें, प्रोपिक्वेंटी कितनी है यानी कि, कि कितने जल्दी हैं जो उसके इफेक्ट हैं वो यहाँ पर एविडेंट हो जाएंगे। उसके बाद में होते हैं फैक्यूडिटी, यानी कि प्रोबेबिलिटी किसकी है लीडिंग की टू फर्दर प्लेजर और पेन, उसके फर्दर आगे प्लेजर और पेन की उसकी प्रोबेबिलिटी कितनी है। फिर आता है प्योरिटी, प्योरिटी का मतलब है कि आगे फर्दर ये लीड नहीं करती पेन और प्लेजर को। और लास्ट वाला आता है उसका एक्सटेंड, यानी कि नंबर ऑफ पीपल कितने वहाँ पर इफेक्ट हो रहे हैं, कितने ज़्यादा एक्सटेंड कर रही है, क्या इतनी है इतनी है, कितना एक्सटेंड कर रही है, कितने नंबर ऑफ पीपल है उस एक्शन से वहाँ पर इफेक्टेड होते हैं, ये यहाँ पर आ गया इसका एक्सटेंड। तो ये सेवन डायमेंशन है, इसको यहाँ पर पेन और प्लेजर को एक क्राइटेरिया के तौर पर कहीं कैलकुलेट करने के लिए। तो ये था theory of utilitarian by the Bentham. और अब इसकी क्रिटिसिज्म भी देखेंगे कि इस थ्योरी के रिगार्डिंग क्या क्या क्रिटिसिज्म है, कौन कौन से जूरिस्ट के द्वारा दिए गए हैं। I hope कि आपको ये चीज़ें हैं जो अच्छे से समझ में आ गई। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लग रही है तो इसको लाइक ज़रूर करें। चलिए अब इसके क्रिटिसिज्म की तरफ चलते हैं। तो अब देखते हैं jeremy bentham के थ्योरी की क्रिटिसिज्म क्या क्या है, कौन कौन से जूरिस्ट ने इसके रिगार्डिंग क्या क्या क्रिटिसिज्म दिए हैं या क्या क्या या क्या क्या थॉट दिए हैं। तो सबसे पहले क्रिटिसिज्म की हम बात करें तो ये जो भी थ्योरी है ये जस्टिफाई कर देती है किसी भी क्राइम को और उसको मॉरली कंपलसरी भी कर देती है। किस लिए? एक सेटिस्फैक्शन के लिए। किसकी? Pleasure for the greatest number, यानी कि खुशी को प्राप्त करने के लिए, प्लेजर को प्राप्त करने के लिए, उसको सेटिस्फाई करने के लिए ये क्राइम है कोई, अगर उसको भी जस्टिफाई कर देती है, मॉरली कंपलसरी कर देती है, ये एक इसका क्रिटिसिज्म है एक तरह से। उसके बाद में अगर हम बात करें तो बर्नार्ड विलियम्स हैं, इन्होंने कुछ थॉट एक्सपेरिमेंट प्रेजेंट किए हैं एज ए क्रिटिसिज्म के तौर पर। तो चलिए उनके जो एग्जाम्पल हैं, एक्सपेरिमेंट हैं एज ए क्रिटिसिज्म, वो क्या कहते हैं। तो इन्होंने सबसे पहले इन्वॉल्व किया है एक जिम नाम के एक बंदे को, जो क्या है, एक बोटेनिस्ट है, बोटेनिस्ट है। तो उसके सामने एक चॉइस रखी गई है कि वो एक प्रिजनर है उसको किल कर दे, इसको किल कर दें और जो ये बाकी के प्रिजनर है वो उनको रिलीज़ कर देंगे, ठीक है। एक तो इसके पास में ये चॉइस है,
और फिर क्या है, बाकी के जितने भी ट्वेंटी, यहाँ पर ट्वेंटी प्रिजनर हैं उनकी डेथ है। ये उसके सामने एक रख दी किसी तरह से एक चॉइस। क्या ये इस थ्योरी के आधार पर देखें तो क्या जस्टिफाइएबल है? तो यहाँ पर वो है जो रिजेक्ट कर देते हैं इस थ्योरी को, किस बेस के ऊपर कि जो एनी सिस्टम जो कि यहाँ पर एक्सेप्ट करता है, ठीक समझाता है, ठीक बताता है किसी इमोरल एक्ट को और रिड्यूस कर देता है, कम कर देता है किस चीज़ को, मॉरल डिसीजन को। Mere the algorithm of incompatible है विद the morality के। नेक्स्ट अगर थॉट की बात करें तो यहाँ पर वो क्या आता है कि एक एक ट्रॉली थॉट एक्सपेरिमेंट है, वो क्या कहता है, उसमें क्या डिसाइड करना है कि यहाँ पर एक साइड में एक एक व्यक्ति और एक साइड में पाँच व्यक्ति हैं। अब उनमें से इनको किल करना है, क्या वो यहाँ से ड्राइव करके इस एक व्यक्ति को किल करे या फिर वो यहाँ से ड्राइव करके इन पाँचों को किल करे। तो यहाँ पर ये चॉइस है एक वर्सेस फाइव की। तो यहाँ पर अगर वो कोई से भी व्यक्ति के ऊपर वो ट्रॉली चढ़ाता है तो that is a not justifiable, that is a crime. But अगर सिचुएशन यहाँ पर आती है तो यहाँ पर प्लेजर और पेन के आधार पर, इस थ्योरी के आधार पर उसको एक चॉइस करना है। तो इस थ्योरी में भी उन्होंने इसको एज ए क्रिटिसाइज़ किया है। उसके बाद में एक और वो एक्सपेरिमेंट देते हैं, एक थॉट देते हैं कि एक जो फिजिशियन है उसको क्या किल करना है, एक हेल्दी व्यक्ति को, किस लिए, एक फाइव पेशेंट या फोर पेशेंट है उनको बचाने के लिए। क्या करेगा, उसको क्या ऑप्शन है कि वो जो ये हेल्दी व्यक्ति है उसके जितने भी ऑर्गन हैं वो बाकी के जो व्यक्ति हैं उनके अंदर क्या कर देगा, ट्रांसप्लांट कर देगा। ठीक है, एक ट्रांसप्लांट सर्जरी के थ्रू। तो यहाँ पर अगर देखें तो क्या ये जस्टिफाई है कि एक हेल्दी व्यक्ति को चार अनहेल्दी लोगों को बचाने के लिए किल करना? ठीक है, तो यहाँ पर अगर ये अगर जस्टिफाई हो जाए तो यहाँ पर ये एक तरह से क्राइम को या क्रिमिनल एक्टिविटीज़ को जस्टिफाई कर देता है। अब आगे देखते हैं एक अनदर कंप्लेंट क्या आती है कि वो रिप्रेजेंट क्या करती है कि ये थ्योरी है वो क्या है, इम्प्रैक्टिकल है, यानी कि इसको प्रैक्टिकल तौर पे नहीं किया जा सकता। ये थ्योरी क्या अज्यूम करती है कि एक व्यक्ति के पास में अगर सफिशिएंट टाइम है, इंफॉर्मेशन है, नॉलेज है कैलकुलेट करने के लिए किसी भी एक्ट के कॉन्सिक्वेंसेज को, वो उनकी वैल्यू को इवेलुएट कर सकता है, कंपेयर कर सकता है विद द अदर अल्टरनेटिव जो उसके पास में एक्ट है बिफोर टेकिंग एन एक्शन। कोई भी एक्शन करने से पहले उसके पास में एक यहाँ पर टाइम है, सफिशिएंट इंफॉर्मेशन है, नॉलेज है, उस चीज़ को कैलकुलेट करने के लिए क्या वो एक्ट सही है या गलत है। ठीक है, तो ये थ्योरी ये चीज़ें अज्यूम करती हैं। नेक्स्ट क्या कहते हैं कि ये थ्योरी फेल्ड हो जाती है क्या चीज़ रिकॉग्नाइज करने के लिए, एक मोटिवेशंस जो कि ह्यूमन एक्शन को गाइड करता है। इस सिंपली इस थ्योरी पर फोकस करने के द्वारा सिंपली जो प्लेजर और पेन है वो डिवॉल्व करता है ह्यूमन थिंकिंग को टू दी एनिमलिस्टिक नीड, यानी कि जानवरों की तरह सोचने पे उनको, उनकी ज़रूरतों के तौर पे उसको मजबूर कर देता है, क्योंकि जो जानवर होते हैं वो अपनी खुशी के लिए कुछ भी कर सकते हैं, वो दूसरे एनिमल को किल कर देते हैं। इसी तरह फिर ये जो थ्योरी है वो एक तरह से एनिमलिस्टिक जो थिंकिंग है उसको बढ़ावा देती है, उसके ऊपर फोकस कर रही है। वहीं पर अगर हम कार्ल मार्क्स की बात करें तो उन्होंने क्रिटिसाइज़ किया है यूटिलिटेरियनिज्म को किस ग्राउंड के ऊपर कि ये जो प्रिंसिपल है वो फेल्ड हो गया है टू अफोर्ड द इंटेंशन किस फिनोमेना की, कि जो पीपल है from the socio economic context है वो वो परसीव करते हैं जॉय डिफरेंटली, यानी कि एक सोसाइटी में पीपल है, एक अदर सोसाइटी है, तो उनके जो पीपल हैं उनकी जो इंजॉय करने की या जॉय की या जो परसीव करने का जो कंटेक्स्ट है वो अलग-अलग होता है। अलग-अलग सोसाइटी में देखें तो वहाँ पर अलग-अलग तौर पर ही प्लेजर को और पेन को है जो मेज़र किया जाता है। ज़रूरी नहीं है कि हर एक सोसाइटी के अंदर जो पीपल का परसीव, जॉय परसीव करने का तरीका है वो सेम हो। वहीं पर पॉप जॉन पाउल हैं सेकंड, वो आर्ग्यू क्या करते हैं कि जो यूटिलिटेरियनिज्म है वो एक सिविलाइजेशन है किसकी, production of and of use की। तो civilization of thing not of a person, ये क्या है, थिंग्स की सिविलाइजेशन है, न कि पर्सन का। यहाँ पर इस थ्योरी के आधार पर हम पर्सन को वैसे ही यूज़ कर रहे हैं जैसे कि एक थिंग को, यानी कि किसी चीज़ से हमें कहीं प्लेजर मिल रहा है, पेन मिल रहा है, उसको जिस तरह से हम यूज़ करते हैं वही यहाँ पर हो रहा है। इसीलिए ये जो थ्योरी है वो पीपल को एक ऑब्जेक्ट ऑफ यूज़ के तौर पर यहाँ पर, यानी कि किसी भी वस्तु के तौर पर उसको यूज़ करने के तौर पर बना रही है, बना रही है। ठीक है, उसके बाद में कुछ और पॉइंट देखते हैं क्रिटिसिज्म में कि यहाँ पर फ्रेडमैन है वो कहते हैं कि ये सफ़र है विद टू वीकनेस, क्या, और ये एन ऑफर्ड है टू ब्लेंड, मिक्स करती है ये मेटेरियलिज्म, मटेरियलिज्म और आइडियलिज्म को, और इसकी थ्योरी है वो फेल हो जाती है बैलेंस करने में between the individual interest and interest of the community. और यहाँ पर क्या कहा जा सकता है कि जो प्लेजर और पेन है उसको एक फाइनल टेस्ट किसी भी लॉ की एडिक्वेसी के लिए यहाँ पर उसकी पर्याप्तता के लिए जस्टिफाई नहीं माना जा सकता। यहाँ पर ज़रूरी नहीं है कि हर एक जो एक्ट है जो कि प्लेजर देता है उसको गुड कहा जाए, यानी कि उसको गुड नहीं कहा जा सकता। और यहाँ पर क्या कहा गया है कि जो लॉ है उसको पूर्ण रूप से लेजिस्लेशन के द्वारा ही बनाया जाना चाहिए, जो कि इंडिविजुअल की फ्रीडम में जो भी बैरियर्स हैं उनको रिमूव करती है। But in the later time वहाँ पर ये कुछ रिस्ट्रिक्शंस भी हैं वो भी यहाँ पर इम्पोज कर सकती है, यूज़ कर सकती है। और जो ethic of principle of greatest happiness of greatest number है वो यूनिवर्सली कभी भी एक्सेप्टेड नहीं किया जा सकता और ना ही ये एक लॉजिक नेसेसिटी के तौर पर उसको ड्राइव किया जा सकता। तो ये था जो बेंथम की थ्योरी है पेन प्लेजर या यूटिलिटेरियनिज्म या फिर यूटिलिटी, उनका क्रिटिसिज्म।
I hope कि आपको ये जो वीडियो है बेंथम की थ्योरी के रिगार्डिंग थोड़ी लंबी ज़रूर हो गई है, लेकिन इसके अंदर आपका हर एक कंसेप्ट वो क्लियर हो गया होगा और आपको ये वीडियो ज़रूर अच्छी लगी होगी तो उसको लाइक करें, इस चैनल को सब्सक्राइब करें ऐसी ही और वीडियो पाने के लिए, एंड और अपने दोस्तों के साथ में शेयर करना ना भूलें ताकि उनके भी डाउट हैं वो क्लियर हो। And thanks for watching, keep learning, keep growing.